तीन राज्यों में Arvind Kejriwal ने अपनी तरफ से वोट कटुआ बनने की तमाम कोशिशें कर ली, लेकिन एग्जिट पोल के नतीजों ने Arvind Kejriwal की इस उम्मीद पर पानी फेर दिया तो तुरंत Arvind Kejriwal को अपनी गिरफ्तारी का डर सताने लगा। लेकिन गिरफ्तारी से बचने के लिए Arvind Kejriwal ने अपना एक तरह से आखिरी सियासी दांव चल दिया। हालांकि केजरीवाल ने यह दांव बीजेपी पर प्रेशर बनाने के लिए चला है। असल में केजरीवाल का यह दांव PM Modi की नकल भर है। शराब घोटाले की वजह से आम आदमी पार्टी अपने एक दशक के इतिहास में सबसे बड़ा संकट का सामना कर रही है। एक तरफ Manish Sisodia, Sanjay Singh जैसे दिग्गज नेता जेल जा चुके हैं और अब खतरा खुद केजरीवाल पर भी मंडरा रहा है, जिनके कंधों पर पार्टी का पूरा दारोमदार है। हालांकि पहले कई मौकों की तरह इस बार भी आम आदमी पार्टी ने अपने संकट को शक्ति में बदलने की कोशिश की। भाजपा को उसी के अंदाज में जवाब देने के लिए Arvind Kejriwal की पार्टी ने PM Modi का ही एक जिताऊ फॉर्मूला अपना लिया है। पिछले महीने दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को प्रवर्तन निदेशालय ने शराब घोटाला से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में पूछताछ के लिए तलब किया था। केजरीवाल ने नोटिस को अवैध बताया और केंद्रीय जांच एजेंसी के सामने नहीं गए। हालांकि नोटिस मिलने के बाद से ही केजरीवाल आशंका जाहिर करते रहे कि सिसोदिया और Sanjay Singh की तरह उन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है। पार्टी इसके लिए जनता से राय शुमारी कर रही है कि यदि केजरीवाल को जेल भेजा जाता है तो उन्हें इस्तीफा देना चाहिए या फिर तिहाड़ से ही सरकार चलानी चाहिए। केजरीवाल की ओर से पिछले दिनों किए गए ऐलान के मुताबिक आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में जनमत संग्रह की शुरुआत की है। PM Modi के मैं भी चौकीदार नारे की तर्ज पर आम आदमी पार्टी ने मैं भी केजरीवाल नाम से अभियान शुरू कर दिया है और इस अभियान के तहत दिल्ली के सभी 2600 बूथ के लिए 2600 टीम्स का गठन किया गया। इसमें मंत्री से लेकर आम कार्यकर्ता घर घर जाकर एक तरफ जनता से केजरीवाल के इस्तीफे पर उनका जवाब लेंगे और शराब घोटाला के आरोपों को भाजपा की साजिश बताएंगे। 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले राहुल गांधी ने PM Modi पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाते हुए कहा था कि चौकीदार चोर है। उन्होंने PM Modi की ओर से खुद को देश के खजाने का चौकीदार बताने के बाद ये नारा दिया था। हालांकि PM Modi ने उन्हें जोरदार पलटवार करते हुए कांग्रेस के इस वार को अपना हथियार बना लिया। उन्होंने मैं भी चौकीदार का नारा दिया। भाजपा ने इसे जनता के बीच लोकप्रिय करने में सफलता पाई और नतीजा ये हुआ कि भाजपा ने लगातार दूसरी बार पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई। Arvind Kejriwal की पार्टी इसी तर्ज पर शराब घोटाला के आरोपों का मुकाबला करना चाहती है। केजरीवाल की कोशिश है कि जनता के बीच ये संदेश पहुंचाया जाए कि भाजपा विधानसभा चुनाव में नहीं हरा पाने की वजह से उनके नेताओं को फंसाकर जेल में डाल रही है। हालांकि केजरीवाल का ये अभियान सफल होता नहीं दिख रहा, क्योंकि दिल्ली की जनता के बीच केजरीवाल और आम आदमी पार्टी की छवि काफी खराब हो चुकी है और अब इसके लिए केजरीवाल सरकार में हुए घोटाले ही सबसे बड़ी वजह है। Bureau report, news of India.